नमस्कार दोस्तों, Pre Study में आप सभी का स्वागत है। आशा करता हूं आप सब अच्छे होंगे। दोस्तों, इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं UP triple S C JE new vacancy जो 2023 की आने वाली है उसके बारे में। इसमें हम बात करेंगे कि कुल कितने पद हैं, तो उसके बारे में सिविल, इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल की एक्सपेक्टेड बताऊंगा कि इतनी आ सकती है, और तीसरी बात मैं बताऊंगा कि कट ऑफ कितनी जाएगी, फिर कितने लोग शॉर्ट लिस्ट होंगे, फिर एग्जाम कब तक हो सकता है। तो दोस्तों, इस सब की जानकारी के लिए आप वीडियो के अंत तक बने रहिए। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले जान लेते हैं जो एक्सपेक्टेड पोस्ट है वो कितनी आने वाली है। जो खबर मिली है सूत्रों के द्वारा, जो एक्सपेक्टेड पोस्ट आने वाली है वह आपकी आने वाली है चौदह सौ नवासी लगभग। कितने? चौदह सौ नवासी। इससे कुछ कम भी हो सकते हैं और ज़्यादा भी हो सकते हैं, ये भी अनुमान अभी है, ठीक है। वैसे ज़्यादा भी होने ज़्यादा होने के चांस ज़्यादा हैं। और ये सिविल, इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल तीनों ब्रांच का आएगा। और इसमें ब्रांच वाइज मैं बता दूं, ब्रांच वाइज ये है कि जो सिविल की है वो लगभग एक हज़ार प्लस की आएगी। कितना? एक हज़ार से ग्यारह सौ तक आ सकती है सिविल की। और बाकी जो रहेगी आपकी तीन सौ, साढ़े तीन सौ, चार सौ, वो वो दोनों रहेगी इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल मिला के। कितनी? इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल मिला के। मैं इसलिए कह रहा हूँ कि पिछली बार जो दो हज़ार अठारह की वैकेंसी आई थी सेम इसी तरीके से आई थी। और अब हम बात कर लेते हैं कि पेट जो दो हज़ार बाईस का कट ऑफ होगा, और ये वैकेंसी जो मैं बता दूं कि पेट दो हज़ार बाईस से ही आएगी, ना कि तेईस ही, ठीक है। और जो मैं कट ऑफ की बात कर रहा हूं कि जो कट ऑफ है वो कितनी जा सकती है, तो मैं एक जनरल कट ऑफ बता रहा हूं। जनरल का मतलब उसी के अंतर्गत सब आ जाएंगे। तो जिसका 50 प्लस नंबर है, कितना 50 प्लस नंबर है, वो अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट कर दे, ठीक है। ये अभी कम भी जा सकता है, हो सकता है 40 भी चला जाए, ठीक है। अब बात कर लेते हैं कितने लोग शॉर्ट लिस्ट होंगे। तो जो जितने लोग शॉर्ट शॉर्ट लिस्ट होंगे इसका तीस गुना होंगे। कितना? इसका तीस गुना। तो इसका तीस गुना जितने भी होंगे वो क्या होंगे? शॉर्ट लिस्ट होंगे। अब बात रही एग्जाम की कब तक हो सकता है। दोस्तों, एग्जाम की कोई गारंटी नहीं है कि कब तक होगा। यूपी ट्रिपल एस सी है, भरोसा नहीं है, आप लोग भी जानते हैं, सब जानते हैं, और जो नहीं जानते हैं वो जान लीजिए। लेकिन आपको मैं ये भी बता दूं कि एग्जाम कब तक हो सकता है। तो मान लो अगर नोटिफिकेशन लास्ट दिसंबर तक आ जाएगा, लास्ट दिसंबर तक नोटिफिकेशन आने के बाद आपका क्या होगा कि यह जनवरी में फॉर्म फिलअप हो, होना स्टार्ट हो जाएगा। और मान लीजिए पंद्रह बीस दिन जो फॉर्म फिलअप कराए, पंद्रह से बीस दिन, इससे ज़्यादा नहीं देगा। और उसके बाद जो शॉर्ट लिस्ट होगा एग्जाम की जो बात कर रहे हैं, ये एग्जाम अप्रैल अप्रैल में या मार्च में नहीं होगा, ये इलेक्शन बाद होगा। तो ये एग्जाम मान के चलिए आपको कि जून तक जा सकता है। कब होगा? जून ऊन में या आपका एग्जाम ये हो सकता है, क्योंकि इलेक्शन दो में दो हज़ार चौबीस में इलेक्शन है। इस वजह से अगर पहले करा लिया तो अच्छी बात है, लेकिन पहले कोई भी संभावना नहीं बन रही, क्योंकि पुरानी बहुत सारी और वैकेंसियां हैं, उसका एग्जाम अभी कंडक्ट आयोग ने नहीं कराया है। तो दोस्तों, ये थी बहुत ही बड़ी खबर जो थी UP triple S C JE नई वैकेंसी को लेकर कि एक्सपेक्टेड जो पोस्ट है वो चौदह सौ नवासी पोस्ट आपको देखने को मिलेंगे। तो दोस्तों, वीडियो को सब्सक्राइब, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा और वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा। Thank you for watching.